Namaskar dosto, स्वागत है आपका medical jankari में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों nutrition के बारे में। जानेंगे इस वीडियो में कि हमारी बॉडी के लिए nutrition क्यों ज़रूरी होता है और अगर बॉडी में nutrition की कमी हो जाती है या फिर अगर आप nutrition बहुत ज़्यादा ले लेते हैं तो उससे क्या-क्या बीमारी देखने को मिल सकती है। तो पूरी जानकारी दोस्तों वीडियो में हम देने वाले हैं, तो वीडियो को दोस्तों लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, इससे आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी nutrition से रिलेटिव्स, तो आपको कोई और वीडियोस देखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों आगे जानते हैं nutrition का मतलब यहाँ पर बताया गया है जो हमारी बॉडी के लिए पोषक तत्व तो बहुत ज़रूरी होते हैं। जैसे कि कई लोग होते हैं, हम जैसे हम नॉर्मल लोग होते हैं तो nutrition के लिए अच्छा खाना खाना बहुत ज़रूरी होता है और अगर बॉडी में nutrition की कमी होती है या फिर उसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। Nutrition अगर हमारी बॉडी में सही है तो हम अच्छे से काम कर पाते हैं, हमारी बॉडी हेल्थी रहती है, कमज़ोरी नहीं आती है, अच्छे से अपना काम धाम जो भी है वो पूरा कर पाते हैं। तो यहाँ पर nutrition का यही मतलब निकल के आता है। जो मेन nutrition होता है इसमें सब कुछ आ जाता है, जैसे कि आपका प्रोटीन हो गया, कार्बोहाइड्रेट आ गया, फैट्स आ गए, विटामिन्स आ गए और मिनरल्स वगैरह जो खनिज तत्व होते हैं वो सब कुछ आ जाता है। जो हमारी बॉडी के लिए ये चार से पाँच मिनरल्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं हमारी बॉडी को तंदुरुस्त रखने के लिए और वीकनेस से दूर रखने के लिए। अगर इन तत्वों का बॉडी में कमी आ जाती है तो कई प्रकार के रोग होते हैं और अगर बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो भी कई प्रकार की समस्या देखने को मिल जाती है। लोगों को दोस्तों मल्टीविटामिन हम तब भी रिकमेंड करते हैं अगर वो कुछ भी ऐसे सिम्टम्स दिख रहे हैं हमें कि जैसे कि आप उसको लग रहा है हमें कि इसमें nutrition की कमी है, वीकनेस बता रहा है, कमज़ोरी बता रहा है, तो उसको nutrition दिया जाता है जो मल्टीविटामिन के थ्रू हम देते हैं, जिसमें आपको कैल्शियम, कार्बोनेट, फैट्स, कैल्शियम वगैरह, खनिज लवण, मिनरल्स वगैरह सब कुछ उसमें कॉम्बिनेशन होता है, इसलिए उसका नाम multivitamin दिया गया है। तो मार्केट में कई प्रकार के multivitamin आते हैं, जिसमें सबसे सस्ता multivitamin है बीकाडेक्सामिन जो जीएसके का आता है, और आपको और भी कई प्रकार के मिल जाएंगे। ये कोई प्रमोशन वीडियो नहीं है, जो आपको अच्छा लगे वो आप ले सकते हैं। वैसे मैं बेस्ट मिनरल्स या विटामिन्स के जो भी प्रोडक्ट्स होंगे वो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, एक बार आप चेकआउट कर सकते हैं या फिर वहाँ से परचेज कर सकते हैं। जो आपके बजट में होगा और जिसमें पूरी प्रकार के मिनरल्स, विटामिन सब कुछ होंगे वही मैं आपको उसमें रिकमेंड कर दूंगा। अगर दोस्तों बॉडी में minerals ki kami हो जाती है तो वो उस प्रकार के कुपोषण के शिकार हो जाते हैं रोगी। लेकिन इसमें कुपोषण के टाइप्स या कॉजेज़ होते हैं वो दो टाइप से होते हैं। एक होता है कि आदमी का मन नहीं कर रहा है, खाना कम खाया जा रहा है, जिसकी वजह से वो सूख रहा, सूख जाता है, कमज़ोर हो जाता है और कुपोषण का शिकार हो जाता है। दूसरी जो कंडीशन आती है इसमें वो होता है कि उसकी वाया।
उसका जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम है वो नहीं ले पाता है उस प्रकार का खाना जिसकी वजह से उसको nutrition बहुत अच्छे से मिल पाए। लेकिन जो इसमें और भी कारण देखने को मिल सकते हैं, आजकल क्यों आ रही है nutrition की कमी, क्योंकि आजकल तो दोस्तों खाने में आप सभी लोग जानते हैं कि कई प्रकार के मिलावटी चीज़ें मिक्स हो रही है, दवाइयों से हर चीज़ उगाई जा रही है, फसल, फ्रूट, सब्जी वगैरह। एक दिन की सब्जी आप देखोगे तो थोड़ा सा उसका छोटा सा दाना है, अगले दिन इंजेक्शन लगा दो तो वो बिल्कुल बड़ा हो जाएगा। तो इसलिए भी बॉडी जो पतन हो रहा है, कमजोरी आ रही है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। इसीलिए डॉक्टर रिकमेंड करते हैं उन मरीजों को जिनको ये प्रॉब्लम हो जाती है मल्टीविटामिन या मिनरल्स की दवाइयों की, तभी उसको ज़रूरत पड़ती है जब वो अच्छे से फूड्स के साथ नहीं ले पाता है। क्योंकि दोस्तों मल्टीविटामिन मिनरल्स आपको बहुत महंगे पड़ते हैं जो आप फूड से इतना कंज्यूम नहीं कर पाते हैं। सपोज आप सौ रुपये का खाना लेते हैं कोई दाल चावल, उसमें से आप ज़्यादा से ज़्यादा कितना कंज्यूम कर पाओगे, तो इसीलिए टैबलेट्स वगैरह आप ले सकते हैं दस रुपये के, तो उसमें आपको डबल का बेनिफिट्स मिलता है। तो इसीलिए हमेशा nutrition या फिर मल्टीविटामिन के थ्रू ह्यूमंस को ये दवाइयाँ दी जाती है। बात करते हैं इसमें जो मल्टीविटामिन की अगर या फिर nutrition की कमी हो जाती है तो उसमें क्या-क्या रोग आपको देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि एनीमिया हो जाता है, खून की कमी जिसको कहते हैं, एचबी वगैरह कम होना स्टार्ट हो जाता है, नाइट ब्लाइंडनेस हो जाता है, वेरी वेरी रोग हो गया, काल्फ पेन हो गया यानी पिडलियों में, जांघों में दर्द, बॉडी पेन होना स्टार्ट हो जाता है, घेंगा रोग हो गया आपका, स्कर्वी हो गया और रिकेट्स जैसे डिजीज़ हो जाते हैं जिसमें बोन कमज़ोर वगैरह होना स्टार्ट हो जाता है। अतिसार यानी डायरिया भी देखने को मिल जाता है, डायरिया जिसको कहते हैं, यानी बार बार लूज मोशन वगैरह होना स्टार्ट हो जाएगा। आ, या फिर उसकी ग्रोथ जो होती है वो बढ़नी स्टार्ट नहीं होती है, यानी बढ़ती नहीं है उसकी ग्रोथ वहीं के वहीं। जैसे आपने कई लोग देखे होंगे सत्रह से अट्ठारह साल के हो गए, उनकी बिल्कुल हाइट डेढ़ से दो तीन तीन फुट ही रहती है, तो वो भी एक nutrition की कमी मानी जाती है। लेकिन वो अलग एक मैटर हो जाता है, अगर उसके जीन्स कमज़ोर है या फिर उनके फैमिली में यही चलता आ रहा है तो वो उनकी कोई बात नहीं, लेकिन सब ठीक है, वो कमी है तो उसके लिए nutrition की कमी हम कह सकते हैं। दोस्तों अगर आप nutrition बहुत मात्रा में ले लेते हैं या फिर मल्टीविटामिन की ज़्यादा सेवन कर लेते हैं तो उसमें आपको क्या प्रॉब्लम हो सकती है। मेन जो इसमें कारण आता है वो होता है मोटापा। मोटापे से ही आपको कई प्रकार के रोग देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि ब्लड प्रेशर का होना, हार्ट अटैक आ जाना, एक्सीडेंटल वगैरह होना और सांस फूलना, आपका हार्निया जैसे डिजीज़ हो जाते हैं, फ्लोरोसिस हो जाते हैं, विटामिन ए ज़्यादा होना, विटामिन डी ज़्यादा होना, ऐसी ही डिजीज़ आपको ज़्यादा देखने को मिल सकती है। बोन वगैरह की डिजीज़ होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये nutrition ज़्यादा होने के लिए भी आपको नुकसान दे सकता है और nutrition कम होने पे तो और नुकसान आपको दे सकता है। तो इसीलिए हमेशा डॉक्टर जो होते हैं वो nutrition जो होते हैं प्रोवाइड करवाते हैं ह्यूमंस को। जैसे हम देते हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट किसी का इनका नहीं होता है अगर आप ज़्यादा मात्रा में नहीं ले रहे हैं तो। अगर कोई आपको मरीज़ बता रहा है, जो मैंने आपको बताया है, भैया कमज़ोरी आ रही है, थकावट हो रहा है, बिल्कुल बॉडी टूट रही है, बहुत दिन हो गए हैं, या फिर जो हार्ड हार्ड वर्क करते हैं, जैसे कोई ठेला चला रहा है अपना, रेडी चला रहा है, तो उनके लिए nutrition होना बहुत ज़रूरी होता है।
तो वो लोग इन चीज़ों का sevan कर सकते हैं, जो इनके थ्रू आप मल्टीविटामिन के थ्रू ही सारे nutrition दिए जाते हैं, जिसमें vitamin A, vitamin B, vitamin C, D सब होते हैं। इसमें कैल्शियम से लेकर सब कुछ इसमें ए टू जेड multivitamin के थ्रू होता है। इनके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, जो बेस्ट मल्टीविटामिन होगा आप उनका sevan कर सकते हैं। अगर आप vitamins ke bare mein अलग से वीडियोस चाहते हैं, जैसे विटामिन ए के बारे में, विटामिन ई के बारे में, विटामिन बी के बारे में, तो वो अलग-अलग एक एक वीडियो में सेपरेट आपको बना दूंगा। अगर आप लोग चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों ये था कुछ nutrition के बारे में पूरी जानकारी। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि बॉडी में nutrition क्यों ज़रूरी है और इसकी कमी से होने वाले क्या-क्या प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकते हैं। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा और दोस्तों वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करें, इससे हमें अच्छा मोटिवेशन मिलता है ताकि हम अच्छे से आपको जानकारी प्रोवाइड कर पाएँ। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Okay bye, tata and thank you for watching.